अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम दोबारा इसको कंटिन्यू करने जा रहे हैं कि Readers Theatre Literacy Skills कैसे डेवलप करता है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ Readers Theatre के अंदर ये है कि वो डाइवर्स किस्म की स्किल्स जो हैं, जो मुख्तलिफ एज के बच्चों में होती हैं, वो उनको सपोर्ट करता है। इसका मतलब ये है कि अगर आपकी क्लास मल्टी एज है या मल्टी लेवल ग्रेड स्टूडेंट्स आपके साथ बैठे हुए हैं तो आप उनके साथ भी ज़बरदस्त किस्म का थिएटर कर सकते हैं। आप कैसे कर सकते हैं? Readers Theatre में मुख्तलिफ़ किस्म के बच्चे जिनकी मुख्तलिफ रीडिंग कैपेबिलिटी है, आ, जिनकी मुख्तलिफ़ किस्म की स्पोकन कैपेबिलिटी है और कॉम्प्रिहेंशन कैपेबिलिटी है, वो पार्टिसिपेट करते हैं एक ही थिएटर के अंदर और सब के सब इक्वली सक्सेसफुली परफॉर्म कर सकते हैं। कैसे? आज जब हम रोल असाइन कर रहे होते हैं किसी भी बच्चे को तो हम ये देखते हैं उस बच्चे की एबिलिटी क्या है, उसका इंटरेस्ट क्या है, वो कितना बड़ा है और कितना स्क्रिप्ट का पार्ट उस बच्चे को बोल रहा है और कितना दूसरे बच्चे को बोल रहा है। आपके पास जो कहानियाँ मौजूद हैं अगर वो ज़रा मुश्किल हैं या उसके कुछ पार्ट बहुत मुश्किल हैं तो आप उन्हें मॉडिफाई कर सकते हैं, रीराइट भी कर सकते हैं for the sake of children, ताकि वो सक्सेसफुली इंटरेस्ट के साथ, एज लेवल के साथ उन्हें परफॉर्म कर सकें। आ, उसके अलावा आप कॉम्पोजिट स्क्रिप्ट बना सकते हैं। आप मल्टीपल जगहों से कहानियाँ ले सकते हैं अगर वो किसी एक थीम पे हैं, जैसे एनिमल्स के ऊपर हैं, आप डिफरेंट जगह से डिफरेंट करेक्टरिस्टिक्स ले लें, डायलॉग्स ले लें और फिर बच्चों के साथ मिलके आप उन डायलॉग्स को परफॉर्म कर सकते हैं। उसके अलावा आप डिफरेंट लिटरेसी लेवल को सामने रखते हुए ख़ुद से भी स्क्रिप्ट लिख सकते हैं, बच्चों के इंटरेस्ट को सामने रखते हुए और उनकी डिज़ायर को सामने रखते भी करेक्टर डेवलप कर सकते हैं, ख़ुद भी और उनके साथ भी।